Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
Hello friend, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Electrical Installation And Wiring, जो कि jb Gupta electrical engineering objective book से लिया गया है। तो आज हम उसी का रिवीजन करेंगे फास्ट मोड में। और हमारे चैनल पे jb Gupta, R K Rajput, vk Mehta, ये सब का चैप्टर वाइज आपको रिवीजन के लिए वीडियो मिल जाएगा। बहुत ही कम समय में आप सारे चैप्टर का रिवीजन कर सकेंगे। तो जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आपको अपडेट्स मिलता रहे। और जो लोग अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाके हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो देर ना करते हुए आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग Electrical Installation And Wiring का फर्स्ट क्वेश्चन से। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, as per recommendation of ISI the maximum load that can be connected in one sub circuit. तो एक सब सर्किट में मैक्सिमम कितना लोड को कनेक्ट कर सकते हैं कि ऑप्शन में दिया है 800 वाट, 1000 वाट, 1600 वाट और 500 वाट। तो एक सब सर्किट में हम मैक्सिमम 800 वाट ही कनेक्ट कर सकते हैं, इसलिए हमारा ए ऑप्शन सही है, 800 वाट। सेकेंड क्वेश्चन है, as per recommendation of ISI the maximum number of point of light fans and socket outlet that can be connected in one sub circuit. एक सब सर्किट में मैक्सिमम कितना पॉइंट्स को हम कनेक्ट कर सकते हैं, तो वो 8 दिया है, 10, 15 और 20। तो मैक्सिमम हम 10 पॉइंट्स को कनेक्ट कर सकते हैं एक सब सर्किट में, इसलिए हमारा बी ऑप्शन सही है। Third number question, the cheapest system of internal wiring is dash wiring. Internal wiring में सबसे चीपेस्ट कौन सा वायरिंग होता है, वो क्लीट वायरिंग होता है। ए ऑप्शन हमारा सही है। हम थोड़ा फास्ट करते हैं क्योंकि क्वेश्चन ज़्यादा है और ये रिवीजन पर्पज से कर रहे हैं, तो आपका समय कम लगे और ज़्यादा क्वेश्चन रिवाइज हो सके। Fourth number question, highly skill labour is required in. तो हाईली स्किल लेबर कहाँ रिक्वायर्ड होता है, कौन सा वायरिंग को करने में? तो देखिए हमारा इसमें डी ऑप्शन सही है, both conduit and casing capping wiring. Conduit and casing capping wiring में हमारा स्किल लेबर का जरूरत होता है, इसलिए हमारा डी ऑप्शन सही है। फाइव नंबर क्वेश्चन है, which of the following type of wiring is prepare for workshop lighting. Workshop lighting में कौन सा वायरिंग चाहिए? तो हमारा वर्कशॉप लाइटिंग में ये जो वायरिंग होता है वो हमारा सी ऑप्शन सही है, कैंसिल कंड्यूट वायरिंग, इसलिए हमारा सी ऑप्शन सही हो जाएगा। Six number question, non metallic conduit use in internal wiring are generally made of, तो क्या चीज़ से बना होता है? तो सिक्स नंबर का हो जाएगा हमारा पीवीसी से बना होता है, सी ऑप्शन सही है। Seven number question, PVC conduit can be build in, तो ये सेवन नंबर का जो हमारा ऑप्शन हो जाएगा वो प्लास्टर का भी होता है, लाइम का और कंक्रीट का भी, किसी से भी बना सकते हैं, इसलिए हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा। Eight number, PVC conduit can be joined by, तो पीवीसी कंड्यूट को कैसे ज्वाइन करते हैं? तो ये वेल्डिंग से भी, थ्रेडिंग से भी और सोलवेंट सीमेंट से भी, इसलिए हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा। जो लोग भी वीडियो को देख रहे हैं प्लीज़ एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और शेयर जरूर करें। PVC cable are usually use for, PVC cable कहाँ तक में यूज़ करते हैं? तो ये हमारा पीवीसी केबल जो है वो internal wiring of building and workshop के लिए यूज़ करते हैं, इसलिए हमारा ए ऑप्शन सही हो जाएगा नाइन्थ नंबर का। टेन नंबर क्वेश्चन है हमारा, PVC is prepare for, PVC is prepare over VIR in extreme environment such as in cement chemical factory, this is because, तो टेन नंबर का जो हमारा हो जाएगा वो ए ऑप्शन इसका सही है, PVC is inert to oxygen and almost inert to oil and to many alkaline and acids, इसलिए हमारा ए ऑप्शन सही हो जाएगा। इलेवन नंबर क्वेश्चन है, multi strand cable have the following advantage with respect to solid conductor, तो इलेवन नंबर का हमारा जो आंसर हो जाएगा वो all of the above. A option में दिया है the multi strand cable are more flexible and durable and therefore can be handle conveniently. B option में दिया है the surface area of multi strand cable is more as compare to the surface area of equivalent single solid conductor, so heat radiating capacity is more. C option में दिया है skin effect is better as the conductor are tubular specially in case of high frequency. और हमारा ट्वेल्थ नंबर का जो क्वेश्चन है वो a fuse is provided in electric circuit for, fuse क्यों प्रोवाइड करते हैं? तो बारह नंबर का हमारा ऑप्शन हो जाएगा करंट को लिमिट करने के लिए करते हैं फ्यूज। बारह नंबर का जो हमारा ऑप्शन हो जाएगा, हाँ, safeguarding of installation against heavy current. बारह नंबर का हमारा ए ऑप्शन सही हो जाएगा, safeguarding of installation against heavy current, मतलब ज़्यादा करंट अगर उसमें प्रभावित होने लगेगा तो उससे हमारा प्रोटेक्शन फ्यूज करता है ताकि हमारा इक्विपमेंट जले ना। तेरह नंबर क्वेश्चन है, according to fuse law the current carrying capacity varies as, तो कैसे वेरी करता है करंट कैपेसिटी फ्यूज लॉ में? तो थर्टीन नंबर का जो हमारा ऑप्शन हो जाएगा डायमीटर का 1.5 स्क्वायर, डायमीटर का पावर 1.5, इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। चौदह number, the rating of fuse wire is always expressed in, fuse wire का रेटिंग किसमें एक्सप्रेस करते हैं? तो एम्पेयर में, इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। फ्यूज वायर का जो रेटिंग एक्सप्रेस करते हैं वो एम्पेयर में करते हैं, बी ऑप्शन सही है। ये फ्यूज इज नॉर्मली, तो फ्यूज क्या होता है? तो ये हो जाएगा करंट लिमिटिंग डिवाइस बोलते हैं फ्यूज को, इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। सोलह नंबर, ए फ्यूज इज, तो फ्यूज को पूछ रहा है ऑप्शन में कहाँ कनेक्ट करते हैं। सोलह नंबर का हमारा ए ऑप्शन हो जाएगा, always connected in series with circuit. जो फ्यूज वायर है उसको हम सीरीज से कनेक्ट करते हैं, सर्किट में सीरीज कनेक्शन होता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रह नंबर, ए फ्यूज इज, तो सेवनटीन नंबर का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। Never inserted in neutral wire, जो फ्यूज है वो न्यूट्रल वायर में कनेक्ट नहीं करते हैं, उसको हम लाइव वायर में कनेक्ट करते हैं, इसलिए हमारा यहाँ पे सी ऑप्शन हो जाएगा, never insert in neutral wire. और एटीन नंबर क्वेश्चन है, ए फ्यूज ब्लो ऑफ, तो फ्यूज कैसे जलता है? तो ये हो जाएगा मेल्टिंग से, जब हाई करंट पास करता है तो वो मेल्ट हो जाता है और आगे करंट फ्लो होने से बचाता है, हमारा इक्विपमेंट सेफ हो जाता है, इसलिए हमारा मेल्टिंग से फ्यूज जो है वो डिस्कनेक्ट होता है, मेल्ट हो जाता है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, protection by fuse is generally not use beyond, जो फ्यूज है वो कितना एम्पेयर से ज़्यादा का प्रोटेक्शन नहीं कर सकता है, तो उन्नीस नंबर का जो हमारा ऑप्शन हो जाएगा वो दो सौ एम्पेयर तक, फ्यूज जो है दो सौ एम्पेयर तक का प्रोटेक्शन करेगा, उसके आगे नहीं कर सकता है। बीस नंबर है फ्यूज मटेरियल मस्ट है, फ्यूज मटेरियल कैसा होना चाहिए? बीस नंबर का देखिए इसमें दिया है low melting point and low specific resistance, इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। इक्कीस नंबर है material best suited for manufacturing of fuse wire, fuse wire के लिए सबसे बढ़िया मटेरियल कौन सा यूज करते हैं? तो ये हो जाएगा सिल्वर, इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। Twenty two number, in comparison to revivable fuse HRC fuse have the advantage, सारा एडवांटेज होता है एचआरसी फ्यूज का। एचआरसी का फुल फॉर्म होता है हाई रेप्चरिंग कैपेसिटी, इसका सारा ऑप्शन सही है। हाई स्पीड ऑपरेशन होता है, हाई रेप्चरिंग कैपेसिटी होता है और नो एजिंग इफेक्ट, इसका सारा ऑप्शन सही है, इसलिए डी ऑप्शन सही हो जाएगा। तेईस number question, the insulation on a current carrying conductor is provided to prevent, insulation क्यों करते हैं करंट कैरिंग कंडक्टर में? तो इसका तेईस नंबर का जो ऑप्शन है करंट लीकेज और शॉक से प्रिवेंट करने के लिए, इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, current leakage and shock. Twenty four number, the thickness of insulation provided on conductor depend upon, किस पे डिपेंड करता है थिकनेस इंसुलेशन का? इसका बी ऑप्शन हो जाएगा, वोल्टेज रेटिंग पे डिपेंड करता है। आगे देखते हैं हम लोग पच्चीस नंबर क्वेश्चन, देखिए हमारा 25 नंबर क्वेश्चन है, when a heater is connected to the power supply the heater coil will glow but supply wire does not glow, this is because. मतलब ये कह रहा है अगर पावर देते हैं तो हीटर कॉइल है वो लाइट करता है, ग्लो करता है, हीट देता है, लेकिन जो वायर है वो नहीं देता है, क्यों? तो 25 नंबर का जो हमारा ऑप्शन हो जाएगा वो देखिए इसका ए ऑप्शन सही है, resistance of heater coil is very high in comparison to that of internal wiring. मतलब हीटर का जो कॉइल होता है उसका रेसिस्टेंस बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए वो ग्लो करता है। 26 नंबर क्वेश्चन है, lamp in street line are connected in. तो जो लैंप स्ट्रीट लाइट का होता है वो कैसे कनेक्टेड होता है, तो सबको पता है पैरेलल में कनेक्शन करते हैं ताकि एक बल्ब फ्यूज हो तो दूसरा ना जलना बंद हो जाए, एक बल्ब फ्यूज हो सिर्फ वही बंद हो, बाकी लोग सब लाइट करें। 27 number, energy meter for connection है डैश टर्मिनल। एनर्जी मीटर में कितना सा टर्मिनल होता है? 4 टर्मिनल होता है, दो गो से इन और दो से आउटपुट लेते हैं, इसलिए 4 हो जाएगा B option. Supplier fuse which is provided in a domestic wire system, इसका 28 नंबर का हो जाएगा after the energy meter. Supplier fuse हम कहाँ लगाते हैं? एनर्जी मीटर के बाद लगाते हैं। 29 number, the safety of internal application appliance and wiring is insured by. 29 का हो जाएगा, सारा ऑप्शन सही है, इंसुलेशन, अर्थिंग और providing a fuse wire with the circuit, इसका सारा ऑप्शन सही है। 30 number, it is fatal to touch a live wire as. तो 30 नंबर का जो हमारा आंसर हो जाएगा वो it will cause flow of current through the human body. Question में कह रहा है कि हम लाइव वायर को क्यों नहीं टच कर सकते हैं, तो टच करने से हमारा होता है कि हमारे बॉडी से करंट फ्लो होने लगता है, इसलिए हमारा बी ऑप्शन सही है इसमें। 31 number, an electrical installation is earthed for. Earthing क्यों करते हैं? 31 नंबर का तो सेफ्टी ऑफ पर्सनल के लिए, फायर प्रोटेक्शन और प्रोटेक्शन अगेंस्ट इलेक्ट्रिकल शॉक, इसका सारा ऑप्शन सही है, इसलिए हम वायरिंग अर्थिंग करते हैं। 32 number, the earth wire should have. Earth wire कैसा होना चाहिए? तो इसका डी ऑप्शन सही है, mechanically strong but bad conductor of electricity. Earth wire should be, ये सॉरी यहाँ बैड कंडक्टर नहीं होना चाहिए, यहाँ गुड कंडक्टर होना चाहिए। इसका डी ऑप्शन सही है, लेकिन यहाँ गुड कंडक्टर होगा इसका ऑप्शन में। 33 number, earth wire are made of. Earth wire क्या चीज़ से बना होता है? तो ये गैल्वेनाइज स्टील से बना होता है, हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा। 34 the resistance of earth should be. Earth का रेसिस्टेंस कितना होता है? तो इसका डी हो जाएगा एज मिनिमम पॉसिबल। 35 का the earth potential is taken as. Earth potential कितना लेते हैं? तो ये हो जाएगा जीरो लेते हैं हम इसको।
36 हम थोड़ा फास्ट कर रहे हैं क्योंकि क्वेश्चन ज़्यादा है, आपका समय कम लगे इसलिए थोड़ा फास्ट करते हैं, और रिवीजन पर्पज से ये वीडियो बना रहे हैं, इसलिए आप 20-25 मिनट समय दीजिए, आपको इस चैप्टर से सारा रिवीजन हो जाएगा जितना भी क्वेश्चन है। 36 number, the loop earth wire use shall not be size less than. तो 36 का जो हमारा हो जाएगा, 36 का देखिए इसका ई ऑप्शन सही है, 14 S W G two point nine M M square और half of the size of sub sub circuit wire. 37 which of the following site will be prepare for earthing. Earthing के लिए कौन सा जगह बेस्ट सूटेड होता है, मतलब अच्छा रहता है, तो ये हो जाएगा वेट मैसी ग्राउंड। और 38 का which of the following is least prepare for earthing. Least prefer कौन सा करते हैं, 38 का इसका भी हो जाएगा। ड्राई अर्थ नहीं करते हैं, ड्राई रहेगा तो सही नहीं रहेगा, हमारा वोल्टेज में वेरिएशन आ जाएगा, इसलिए हम वेट जगह पे करते हैं जहाँ गीला स्थान हो। 39 resistivity of earth increase sharply when moisture fall below. तो 39 का हमारा हो जाएगा 20%, इसका सी ऑप्शन सही है। Earth earth electrode can be in the form of, और अर्थ इलेक्ट्रोड कैसा होता है, 40 नंबर का जो हमारा ऑप्शन हो जाएगा वो सी पाइप होना चाहिए, सॉरी अर्थ इलेक्ट्रोड जो है वो स्ट्रिप वायर भी होता है, रड भी होता है, पाइप भी होता है, प्लेट होता है, इसलिए हमारा all of the above answer हो जाएगा। अर्थ इलेक्ट्रोड जो है वो स्ट्रिप वायर भी होता है, रड भी होता है, पाइप भी होता है और प्लेट भी होता है, इसलिए हमारा ई ऑप्शन सही है, any of the above. 41 number question देखते हैं। 41 नंबर क्वेश्चन हमारा, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, इसमें नीचे दिया हुआ है which of the following statement is correct, मतलब जो स्टेटमेंट दिया है इसमें कौन कौन सा करेक्ट है। 41 नंबर का देखिए 1 2 3 4 सारा ऑप्शन है वो करेक्ट है। Shape of electrode, depth to which electrode in driven into earth, specific resistance of the soil और मटेरियल ऑफ द इलेक्ट्रोड। ये क्वेश्चन ही अधूरा है, किसके संदर्भ में ये क्वेश्चन पूछ रहा है, करेक्ट है वो समझ से बाहर है। चलिए आगे देख लेते हैं। 42 नंबर हमारा क्वेश्चन है, which of the following is not use as earth continuity conductor. Earth continuity conductor के लिए हम कौन सा यूज नहीं करते हैं, तो गैस पाइप, वाटर पाइप और स्ट्रक्चरल स्टील कंपोनेंट। इसका all of the above answer हो जाएगा।
43 which of the following mixture is prepare for finding around the earth electrode for having effective earthing. तो 43 का हमारा हो जाएगा कोल साल्ट मिक्सचर, ये सबसे अच्छा होता है कोल साल्ट मिक्सचर। अर्थिंग के लिए हम इलेक्ट्रोड जहाँ पे लगाते हैं वहाँ पे हम अर्थ साल्ट का मिक्सचर डालते हैं क्योंकि अर्थिंग हमारा अच्छे से काम करे। 44 नंबर का इनसाइड द अर्थ और pit the earthing electrode should be placed. तो कैसे प्लेस्ड करते हैं? 44 का हमारा हो जाएगा वो वर्टिकली लगाते हैं हम, इसलिए हमारा बी ऑप्शन सही हो जाएगा। The earthing electrode should be placed within the distance of dash metre from the building whose installation system is being earthed. मतलब जब हम अर्थिंग करते हैं तो उसका तार बिल्डिंग का जो वाल होता है उससे कितना डिस्टेंस पे होना चाहिए। 45 पर देखिए 1.5 मीटर, इसका सी ऑप्शन सही है। 46 का third pin in three plug is provided as so. तो थर्ड थ्री प्लग जो होता है उसमें जो तीसरा पिन होता है ऊपर वाला जो थोड़ा मोटा टाइप का होता है वो क्यों रहता है? तो 46 का देखिए हमारा आंसर है प्रोवाइड एन अर्थ कनेक्शन, उसी से अर्थ कनेक्शन होता है, इसलिए हमारा ए ऑप्शन सही हो जाएगा। Halogen lamp are useful for the illumination of. Halogen lamp कहाँ पे हम लगाते हैं, किस लिए, कौन सा एरिया के लिए होलोजिन लैंप लगाते हैं? तो 47 नंबर का हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा, एयरपोर्ट्स के लिए और पार्क एंड लार्ज गार्डन के लिए और प्लेइंग फील्ड के लिए। 48 का sodium vapour lamp are use for installation illumination of. Sodium vapour lamp are use for the illumination of. 48 का हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा, street and highway, rail yard, storage yard and parks, इसका सारा ऑप्शन सही है। 49 number the fluorescent tube in in comparison to tungsten filament lamp has the advantage of. तो क्या एडवांटेज है फ्लोरोसेंट ट्यूब का? 49 का हम देखते हैं, इसका बी ऑप्शन सही है, ज़्यादा लाइफ होता है, लॉन्गर लाइफ इसका होता है फ्लोरोसेंट ट्यूब का। और 50 नंबर है blinking of fluorescent tube can be account of. तो क्यों होता है ब्लिंकिंग? 50 नंबर का हमारा डी ऑप्शन हो जाएगा, लो सर्किट वोल्टेज से भी हो सकता है, लूज कनेक्शन से भी हो सकता है और इफेक्टिव स्टार्टर से भी हो सकता है। 51 number the fluorescent tube if only the ends of tube terminal tube remain lighted it indicate. मतलब ट्यूब फ्लोरोसेंट ट्यूब है उसका अगर दोनों साइड थोड़ा थोड़ा लाइट कर रहा है तो उसका क्या कारण है? 51 नंबर का हो जाएगा स्टार्टर इज शॉर्ट सर्किटेड। अगर स्टार्टर हमारा शॉर्ट सर्किटेड रहेगा तो जो तो जो फ्लोरोसेंट ट्यूब है हमारा उसका सिर्फ लास्ट में ही थोड़ा थोड़ा लाइट करेगा, पूरा नहीं जलेगा। 52 number failure of lamp to light may be due to. तो 52 नंबर का जो हमारा आंसर हो जाएगा वो सारा ऑप्शन इसका सही है, defective starter, defective choke, defective and loose holder, इसलिए हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा। 53 का blinking of fluorescent tube may be remove by, जो फ्लोरेसेंट ट्यूब अगर ब्लिंक कर रहा है तो उसको कैसे हम रिमूव करते हैं, तो इसका हमारा हो जाएगा, इसका सारा ऑप्शन सही है, replacement of starter, checking of all connection, change of blast tapping, इसलिए हमारा सारा ऑप्शन सही है। 54 का the lamp that can not sustain much voltage fluctuation, ज़्यादा वोल्टेज फ्लक्चुएशन को सह नहीं सकता है कौन सा लैम्प, तो ये 54 का जो हमारा ऑप्शन हो जाएगा वो इनकंडेंसेट लैम्प, हमारा सी ऑप्शन सही है। 55 नंबर क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। 55 number, which of the following lamp you will connected for the kitchen to poor man, मतलब गरीब आदमी अपना किचन में कौन सा लैंप का यूज करता है, तो 55 नंबर का हमारा ऑप्शन हो जाएगा वो बी ऑप्शन सही है, इनकंडेंसेट लैंप, ये सबसे सस्ता होता है इसीलिए बी ऑप्शन सही है। The direct lighting scheme is most efficient but it is liable to cause, तो 56 का हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा, both A and B, glare and hard shadow. 57 का standard domestic AC supply voltage in India, standard domestic AC supply India में कितना वोल्ट का होता है, तो 57 नंबर का हमारा हो जाएगा 240 वोल्ट का, हमारा सी ऑप्शन सही है। 58 का the most suitable way of providing electric supply to the multi storey building is by means of, तो 58 नंबर का जो हमारा आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा राइजिंग मेंस से करते हैं, ए ऑप्शन सही है। 59 का in India high voltage transmission is mostly by, high voltage का ट्रांसमिशन इंडिया में कैसे करते हैं, तो हम करते हैं इसको ओवरहेड सिस्टम से, इसलिए ए ऑप्शन सही हो जाएगा। Transmission of power by AC cable is impossible beyond, AC cable से, एसी केबल से हम कितना वोल्ट सॉरी कितना दूरी तक हम ट्रांसमिट कर सकते हैं पावर को, तो 60 नंबर का हमारा हो जाएगा 40 से 60 kilometre only. 61 which of the following distribution system is not normally use, कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है वो नॉर्मली यूज में नहीं, यूज में नहीं लाते हैं, तो हम सिंगल फेज थ्री वायर का यूज नहीं करते हैं, बाकी करते हैं three phase three wire, three phase four wire और single phase two wire. 62 number maximum possible span with wooden pole, wooden pole का मैक्सिमम स्पैन लेंथ कितना होता है, मतलब दो पोल के बीच की दूरी कितनी होती है, तो 62 नंबर का हमारा सी ऑप्शन सही हो जाएगा 50 मीटर। और 63 का in order to protect the wooden pole from the action of termite termites etc it is necessarily to treat them with, तो 63 नंबर का जो हो जाएगा वो क्रोसिट ऑयल हो जाएगा, हमारा बी ऑप्शन सही है, क्रोसिट ऑयल।
64 number, which support of overhead transmission line has the least life, सबसे कम लाइफ होता है 64 नंबर का, वो वुडन पोल का होता है, इसलिए हमारा ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और 65 का consider the following material for the line conductor, line conductor के लिए नीचे देखिए दिया है the correct sequence of descending order of their electrical conductivity. पूछ रहा है इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी के संदर्भ में आप डिसेंडिंग ऑर्डर में बताइए कि कौन कौन सा मटेरियल को हम यूज करते हैं। तो 65 नंबर का डी ऑप्शन सही है, 1 2 3 4। मतलब पहले हम हार्ड ड्रॉन कॉपर का, उसके बाद कैडमियम कॉपर, उसके बाद एल्युमिनियम, फिर गल्वनाइज स्टील, ये डिसेंडिंग ऑर्डर में हमारा दिया है। 66 का galvanise steel wire usually use as, तो कहाँ यूज करते हैं गल्वनाइज स्टील का? 66 का देखिए स्ट्रे वायर, अर्थ वायर और स्ट्रक्चरल कंपोनेंट, सारे जगह पे हम गल्वनाइज स्टील का ही यूज करते हैं। 67 नंबर का what will happen when the line conductor of overhead supply line break down and touch to the earth, तो क्या होगा अगर ओवरहेड सप्लाई का तार टूट के नीचे जमीन पे गिर गया तो क्या होगा? तो क्या होगा, current supply, current will flow to earth, earth में करंट फ्लो करने लगेगा, इसलिए हमारा ए ऑप्शन सही है। High voltage transmission line use, कौन सा इंसुलेटर का यूज करते हैं वो पूछ रहा है 68 का, तो हाई वोल्टेज पिन टाइप और सस्पेंशन टाइप, पिन टाइप का हम जनरली 33 किलो वोल्ट तक में करते हैं। 69 नंबर क्वेश्चन है हमारा, the insulator use in gauge cable, gauge cable में कैसा इंसुलेटर का यूज करते हैं? तो एग और स्ट्रे इंसुलेशन का यूज करते हैं, हमारा ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the size of conductor use in power cable depend upon, power cable में साइज, कंडक्टर का साइज डिपेंड करता है, वो टाइप ऑफ इंसुलेशन यूज पे डिपेंड करता है, हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा। 71 number question, the insulating material most commonly use for the power cable, power cable में इंसुलेटिंग मटेरियल हम यूज करते हैं, पेपर टाइप का यूज करते हैं, हमारा बी ऑप्शन सही है। 72 aluminium conductor cable can be joined by, aluminium conductor को कैसे ज्वाइंट करते हैं? तो 72 नंबर का हमारा हो जाएगा कंप्रेशन से करते हैं, हमारा सी ऑप्शन सही है। 73 the method use for jointing of copper conductor cable and aluminium conductor, copper conductor और एल्युमिनियम कंडक्टर को कैसे हम ज्वाइंट करते हैं? तो हमारा डी ऑप्शन सही है, कॉपर को हम सोल्डरिंग से ज्वाइन करते हैं और एल्युमिनियम को कंप्रेशन से, इसलिए हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा। 74 नंबर क्वेश्चन है the method use for laying of underground cable, underground cable का लेइंग करने के लिए कौन सा मेथड का यूज करते हैं? सारा ऑप्शन सही है, direct laying, draw in system और सॉलिड सिस्टम, इसलिए हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा।
Direct laying method of underground cable has the drawback, तो कौन सा ड्रॉबैक है डायरेक्ट लेइंग मेथड का? तो 75 नंबर का हमारा ई ऑप्शन सही है, सारा ड्रॉबैक ही दिया है इसमें। हाई मेंटेनेंस कॉस्ट इसमें लगता है, लोकलाइजेशन ऑफ फॉल्ट डिफिकल्ट, मतलब कहाँ फॉल्ट किया उसका पता लगाना भी इसमें दिक्कत है। C option possibly possibility of damage of cable sheath owing to underground chemical change due to impurities present in the soil, और डी ऑप्शन भी सही है, risk of cable being damage at the, uh, sub sub sorry risk of cable being damage at the subsequent excavation work carried out for the expansion और, uh, और रिपेयर, मतलब सारा प्रॉब्लम इसी में है। 76 number draw in system of laying underground cable has the drawback of, 76 number का भी देखिए इसका भी सारा प्रॉब्लम है, all of the above answer है इसका भी। हाई कॉस्ट होता है, reduce current carrying capacity of the cable और requirement of much deeper and wider trench, repair alternation और एडिशनल डिफिकल्टीज, सारा डिफिकल्टी ड्रॉ इन सिस्टम में भी है। Solid system of laying underground cable has the drawback of, solid system का ड्रॉबैक क्या है? 77 का भी सारा ड्रॉबैक ही दिया है, मच हायर कॉस्ट होता है, reduce current carrying capacity of cable, taking more time in laying of repair, no protection against mechanical injury and from impurities present in the soil. 78 number question है, the system of laying underground cable adapted in congested area where excavation is expensive and inconvenient. इसका 78 नंबर का जो हमारा आंसर हो जाएगा वो ड्रॉ इन सिस्टम यूज करते हैं ऐसे जगह पे। 79 minimum distance of underground cable from the foundation of building, building के फाउंडेशन से अंडरग्राउंड केबल का जो डिस्टेंस है वो कितना होना चाहिए? तो 79 का हमारा सी ऑप्शन सही है, 10 सेंटीमीटर कम से कम। 80 number which of the following distribution system is the simplest and cheapest in first cost, तो इसका हो जाएगा 80 नंबर का हमारा रेडियल सिस्टम है, इसलिए हमारा ए ऑप्शन सही हो जाएगा, radial. 81 number which distribution system is more reliable, सबसे ज़्यादा रिलायबल सिस्टम कौन सा है? रिंग मैन सिस्टम है, वो सबसे ज़्यादा रिलायबल है। रिंग मैन सिस्टम में यही होता है कि अगर एक तरफ से हमारा लाइट फॉल्ट हो गया या फिर पावर सप्लाई कट ऑफ हो गया तो हम दूसरे तरफ से पावर लेते हैं, उसी को हम लोग रिंग मैन सिस्टम बोलते हैं। 82 number which of the following statement is correct about erection of pole, pole erection के संदर्भ में कौन सा स्टेटमेंट है वो सही है। 82 नंबर का देखिए, 82 नंबर का हमारा आंसर है वो बी ऑप्शन सही है। Dead man and direct pole method of erection of pole are use respectively for the lighter pole and heavier pole, हमारा बी ऑप्शन सही हो जाएगा। 83 number, cradle guarding are provided on the road side road crossing for the safety of the, तो कार्डल गार्डिंग, गार्डिंग का हम यूज करते हैं कहाँ पे, देखिए हमारा इसमें जो ऑप्शन हो जाएगा वो कौन सा सही है, तो 83 नंबर का जो हमारा है वो बी ऑप्शन सही है, human being animals and material moving on the road, इसलिए हम कार्डल गार्डिंग करते हैं कि नीचे से हमारा, अगर ऊपर से तार गया हुआ है और नीचे से हम आदमी जा रहा है, मटेरियल जा रहा है, एनिमल जा रहा है, तो अगर टूट कर तार गिरता है तो ये डैमेज हो सकता है, जल सकता है, इसको झटका लग सकता है, इसीलिए कार्डल गार्डिंग, गार्डिंग करते हैं। 84 number, the short length of conductor use to connected the line conductor on one side of terminal pole to the line conductor on the other side of pole is known as. तो 84 नंबर का जो हमारा आंसर है वो उसको जंपर बोलते हैं हम, ए ऑप्शन सही है। और 85 number, insulation resistance test is prepare on power line with, insulation resistance का जो टेस्ट है वो क्या चीज़ से करते हैं, तो ये तो सबको पता है, मेगर से करते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक ज़रूर करें और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। आपका लाइक शेयर ही हमारे मेहनत का फल है, तो आप लाइक शेयर ज़रूर करके जाएं। Thank you.